Hello friends, welcome my YouTube channel में उसका स्वागत है। फिर से हम न्यू वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। आप सभी के लिए मैं बड़ी खुशखबरी यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है राजस्थान जो वैकेंसियाँ हैं, इनकी आपको सभी को पता है, मैंने रेगुलरली आपको अपडेट दिया कि राजस्थान की जो आठ कैडर की वैकेंसियाँ हैं, जिनमें क्या है, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, एएनएम की वैकेंसी है, फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, L T, R T, O T, E C G, dental technicians, जो जितने भी आठ कैडर की यहाँ पर वैकेंसियाँ थी, आप सभी को पता है जिस टाइम पुरानी सरकार थी उस टाइम ये वैकेंसियाँ निकाली गई थी, लेकिन अभी तक इन वैकेंसी को पूरी नहीं करवाई गई। तो इससे रिलेटेड एक नई अपडेट निकल कर आ रही है, यानी कि मुख्यमंत्री जी ने बड़ा बयान यहाँ पर दिया है, तो उसके बारे में ही हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो इस वैकेंसी इस वैकेंसियों से रिलेटेड क्या अपडेट निकल कर आ रही है, क्या कोई न्यू अपडेट है, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर ज्वाइनिंग के बारे में भी हम यहाँ पर कुछ चर्चा करेंगे, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहें, साथ ही साथ अपने फ्रेंड सर्कल को जरूर शेयर कर दें, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, राजस्थान चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग भर्ती है, उसका यहाँ पर क्या निकलने वाला है, क्या निष्कर्ष होने वाला है, जिसके अंदर कौन कौन सी वैकेंसी थी, नर्सिंग ऑफिसर की, एएनएम की, pharmacist, LT, RT, ECG technician, dental technician, काफ़ी सारी यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको दी गई थी। जिसके अंदर यहाँ पर देख लीजिए, आपको एक फोटो फोटोग्राफ यहाँ पर दिख रहा होगा। इस फोटोग्राफ के बारे में भी यहाँ पर बताऊंगा कि ये क्या अपडेट है। यहाँ पर देख लीजिए, मुख्यमंत्री जी ने ली वैकेंसी से रिलेटेड बड़ी बैठक, यानी कि जो मुख्यमंत्री नए मुख्यमंत्री जी बने हैं उन्होंने यहाँ पर वैकेंसी से रिलेटेड बड़ी बैठक बुलाई है। उस बैठक के अंदर क्या हुआ है वो चीज़ भी हम यहाँ पर बताएंगे, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए, क्या सरकार भर्ती को रद्द करेगी या नई सरकार पूरी करेगी, यानी कि इसमें क्या क्या भर्ती को सरकार रद्द करने का विचार कर रही है या फिर उसको पूरा करने का यहाँ पर विचार बनाया जा रहा है। चिकित्सा मंत्री का यहाँ पर क्या कहना है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले वन बाई वन यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको ये फोटोग्राफ्स दिख रहे होंगे, ये कहाँ के फोटोग्राफ्स हैं ये चीज़ भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो ये फोटोग्राफ है राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान है, वहाँ के फोटोग्राफ है, यानी कि मुख्यमंत्री जी ने यहाँ पर एक बड़ी बैठक बुलवाई थी वैकेंसी से रिलेटेड। यहाँ पर देख लीजिए, आपको फोटोग्राफ अच्छे से नजर आ रहे आ रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए, ये बैठक करवाई गई थी, ठीक है, जिसके अंदर जितने सभी लगभग सभी विभागों से रिलेटेड जो यहाँ पर अधिकारी थे वो मौजूद थे, ठीक है। और यहाँ पर क्या कहा है उस चीज़ के बारे में थोड़ी सी अपडेट मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ कि ये सौ दिवसीय कार्य योजना पर चर्चा, यानी कि सौ दिवस की कार्य योजना पर यहाँ पर चर्चा की गई है। गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना सर्वोच्च प्राथमिकता, चिकित्सा कार्यों में लापरवाही नहीं होगी बर्दाश्त, जिला कलेक्टर हर सप्ताह करेंगे अस्पतालों का निरीक्षण। यानी कि जो माननीय मुख्यमंत्री जी का यहाँ पर आदेश दे दिया गया कि स्वास्थ्य विभाग के अंदर अगर कोई भी लापरवाही होती है तो वो लापरवाही यहाँ पर क्या होगी, मान्य नहीं होंगी। और जो जिला कलेक्टर है वो जिला कलेक्टर अपने हर सप्ताह यानी कि वीकली यानी कि हर सेवन दिन सात दिन के अंदर क्या होंगे, जो हॉस्पिटल्स हैं उनका निरीक्षण यहाँ पर करेंगे, ठीक है। और अस्पतालों का निरीक्षण आयुष्मान आरोग्य मंदिर होंगे, और अस्पतालों के निरीक्षण में क्या होंगे, जो एच डब्ल्यू सी हैं उनका निरीक्षण यहाँ पर करवाया जाएगा। हर सात दिन पर यहाँ पर आपका एच डब्ल्यू सी का निरीक्षण होने वाला है, ठीक है। तो ऐसा बयान दिया गया है मुख्यमंत्री जी के द्वारा। यहाँ पर देख लीजिए फोटोग्राफ्स हैं, राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान के यहाँ पर फोटोग्राफ्स आपको दिए गए हैं। आप सभी को ये भी पता होगा कि राजस्थान के अंदर इन भर्तियों से रिलेटेड नर्सिंग अभ्यर्थियों का यहाँ पर प्रदर्शन यानी कि धरना प्रदर्शन भी जारी किया गया था, और धरना प्रदर्शन जारी है, वो किस लिए जारी है वो चीज़ इस चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा। ये धरना प्रदर्शन का जो मेन कारण था ये था कि वैकेंसियों का पूरा ना होना, ठीक है।
ना तो क्या वो वैकेंसियाँ रद्द हो रही हैं जिससे ये कंफर्म हो जाए कि वैकेंसियाँ रद्द हो चुकी हैं, और ना ही वो रद्द हुई हैं और ना ही उनकी पूर्ति करवाई जा रही है, ना उनको कंप्लीट करवाया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसा अभ्यर्थियों के अंदर रोष है, जो परमानेंट जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी थी जिसकी लिस्ट वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर जारी कर दी है। ये परमानेंट वैकेंसी थी सारी, आठ कैडर की वैकेंसियाँ परमानेंट निकाली गई थी, इनकी लिस्ट जारी कर दी। एक फार्मासिस्ट की लिस्ट बची हुई थी, बाकी सभी की लिस्ट यहाँ पर जारी कर दी गई थी, लेकिन वहाँ पर उनकी ज्वाइनिंग है वो नहीं दी है। तो इससे रिलेटेड यहाँ पर जो मुख्यमंत्री जी ने बयान दिया है कि जितनी भी भर्ती हैं, यहाँ पर देख लीजिए, युवा शिक्षा अवसर के अंदर एक और न्यूज़ यहाँ पर जारी की गई थी कि सीफू की लापरवाही चिकित्सा विभाग की बीस हज़ार पदों की भर्तियाँ दस महीने में अटकी, दस महीने से अटकी है। यानी कि यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि सीफू की लापरवाही की वजह से, यानी कि सीफू की लापरवाही की वजह से यहाँ पर जो बीस हज़ार पद हैं वो दस महीने से यहाँ पर अटके पड़े हैं। यानी कि ना तो वो भर्ती पूरी करवाई जा रही है, ना वो उस भर्ती को रद्द किया जा रहा है, और उस भर्ती को यहाँ पर क्या रोका है, एक लटका के रखा है, यानी कि पेंडिंग में रखा है। ये काफ़ी सारी ऐसी चर्चाएं यहाँ पर चल रही हैं। तो इस चीज़ के बारे में हम बताएंगे आपको कि मुख्यमंत्री जी ने यहाँ पर क्या कहा है। मुख्यमंत्री जी ने ये कहा है कि इन जो भर्तियाँ हैं, यानी कि जितनी भी भर्तियाँ हैं, इन भर्तियों के एक बार जो एक्सपीरियंस है, यानी कि इनके एक्सपीरियंस को एक बार हमें पुनः सत्यापन कर ले कर लेने दीजिए, यानी कि थोड़ा सा टाइम दीजिए कि जो फर्जी कैंडिडेट थे उसमें क्या होता है कि जो फर्जी कैंडिडेटों का अगर सत्यापन होकर उन्हें ज्वाइनिंग दे देंगे, ज्वाइनिंग लिस्ट निकल जाएगी, तो जो एक्चुअली जो कैंडिडेट हकदार थे उनको यहाँ पर ज्वाइनिंग नहीं मिल पाएगी, और जिनके फर्जी एक्सपीरियंस है उन कैंडिडेटों को यहाँ पर ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो इस वजह से हमें थोड़ा सा टाइम दीजिए, जो फर्जी एक्सपीरियंस है उनका हमें पुनर्सत्यापन कर लेते हैं, उसके बाद आपको जल्द ही यहाँ पर लिस्ट फॉरवर्ड करवाएंगे। बाकी जो प्रेजेंट की वैकेंसी है, संविदा की वैकेंसी है, सीएचओ की वैकेंसी है, ये कंटिन्यू चल रही है। सीएचओ का एग्जाम सभी का जो एग्जाम डेट है वो दे दिया गया है। बाकी जो परमानेंट भर्ती है इनका यही कहना है कि थोड़ा सा टाइम दीजिए, एक्सपीरियंस को हम पुनर्सत्यापन कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको यहाँ पर जो लिस्ट है वो निकालेंगे, ठीक है। तो ज्वाइनिंग की अपडेट यही है कि जैसे ही पुनर्सत्यापन हो जाता है एक्सपीरियंस का तो आपको ज्वाइनिंग की अपडेट यहाँ पर मिलेगी, और जल्दी से जल्दी जितना संभव हो सके मुख्यमंत्री जी ने जो बैठक ली बैठक ली थी, ठीक है, जो ये बड़ी बैठक बुलाई गई थी, और इस बड़ी बैठक में ये कहा गया था, ये देख लीजिएगा, इसमें ये कहा गया था कि जितना जल्दी हो सके, यानी कि जितना जल्दी हमारे से संभव होगा उतना जल्दी हम कोशिश करेंगे कि उनको ज्वाइनिंग दे दी जाए। तो ये प्रेजेंट में लेटेस्ट जो बैठक हुई थी, लेटेस्ट बैठक की ये अपडेट है। बाकी अगर कोई बैठक से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में अगर कोई अपडेट आती है तो वो मैं आप सभी को यहाँ पर पहुँचाने की ज़रूर कोशिश करूँगा। तो ये एक छोटी सी अपडेट आपको देनी थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.